प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौराष्ट्र पटेल सेवा समाज हॉस्टल का किया भूमि पूजन। हॉस्टल के फेज वन का हुआ शिलान्यास, 2024 में पूरा हो जाएगा दोनों फेज का काम। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी से मिलेंगे सीएम अशोक गहलोत। करीब आठ महीने बाद सोनिया गांधी से करेंगे मुलाकात। सीडब्ल्यूसी की बैठक से एक दिन पहले सोनिया गांधी से मिलेंगे सीएम गहलोत। बीजेपी के फैसले पर अपना दल एस ने जताई आपत्ति। विधानसभा के डिप्टी स्पीकर के रूप में दलित या ओबीसी विधायक को देखना चाहता है अपना दल एस। कहा, इससे पिछड़ों और दलितों को अच्छा संदेश जाएगा। देश में अभी जारी है कोयले का संकट। बिजली के अलावा कई सेक्टर पर लगाई गई कोयला आपूर्ति पर अस्थायी रोक। नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौराष्ट्र पटेल सेवा समाज हॉस्टल का आज भूमि पूजन किया। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पीएम मोदी ने भूमि पूजन करते हुए देशवासियों को विजयदशमी की शुभकामनाएं और बधाइयां दी। बता दें कि सौराष्ट्र पटेल सेवा समाज द्वारा शिक्षा के क्षेत्र में आज हॉस्टल के फेज वन का भूमि पूजन हुआ है और साल 2024 तक दोनों फेज के काम को पूरा कर लिया जाएगा। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि सौराष्ट्र पटेल सेवा समाज के इन प्रयासों के द्वारा कई युवाओं को अपने सपने साकार करने का अवसर मिलेगा। मैं सौराष्ट्र पटेल सेवा समाज को बधाई देता हूं और क्या कुछ कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, वो भी सुनिए।
आज नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जरिए देश की शिक्षा व्यवस्था को भी आधुनिक बनाया जा रहा है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में प्रोफेशनल कोर्सेज की पढ़ाई स्थानीय भाषा में, मातृभाषा में कराए जाने का विकल्प भी दिया गया है। बहुत कम लोगों को समझ आ रहा है कि इसका कितना बड़ा प्रभाव पैदा होने वाला है। गांव का गरीब का बच्चा भी अब अपने सपने साकार कर सकता है। भाषा के कारण उसकी जिंदगी में अब रुकावट नहीं आने वाली है। अब पढ़ाई का मतलब डिग्री तक ही सीमित नहीं है, बल्कि पढ़ाई को स्किल के साथ जोड़ा जा रहा है। देश अपनी पारंपरिक स्किल को भी अब आधुनिक संभावनाओं से जोड़ रहा है। साथियों, स्किल का क्या महत्व होता है, इसे आपसे ज्यादा और कौन समझ सकता है। साथियों, स्किल और इकोसिस्टम से मिलकर आज नए भारत की नींव रख रहे हैं। स्टार्टअप इंडिया की सफलता हमारे सामने है। आज भारत के स्टार्टअप्स पूरी दुनिया में पहचान बना रहे हैं। हमारे यूनिकॉर्न्स की संख्या अब रिकॉर्ड बना रही है। कोरोना के कठिन समय के बाद हमारी अर्थव्यवस्था ने जितनी तेजी से वापसी की है, उससे पूरा विश्व भारत को लेकर आशा से भरा हुआ है। अभी हाल में एक विश्व संस्था ने भी कहा है कि भारत फिर दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है। मुझे विश्वास है गुजरात राष्ट्र निर्माण के अपने प्रयासों में हमेशा की तरह सर्वश्रेष्ठ रहेगा, सर्वश्रेष्ठ करेगा। अब तो भूपेंद्र भाई पटेल जी और उनकी पूरी टीम एक नई ऊर्जा के साथ गुजरात की प्रगति के इस मिशन में जुट गए हैं। साथियों, वैसे भूपेंद्र भाई के नेतृत्व में नई सरकार बनने के बाद आज पहली बार मुझे इतने विस्तार से गुजरात के लोगों को संबोधित करने का अवसर मिला है। एक साथी कार्यकर्ता के रूप में भूपेंद्र भाई से मेरा परिचय 25 वर्ष से भी ज्यादा का है। ये हम सभी के लिए बहुत गौरव की बात है कि भूपेंद्र भाई एक ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो टेक्नोलॉजी के भी जानकार हैं और जमीन से भी उतना ही जुड़े हुए हैं। अलग-अलग स्तर पर काम करने का उनका अनुभव गुजरात के विकास में बहुत काम आने वाला है। कभी एक छोटी सी म्युनिसिपैलिटी नगर पालिका के सदस्य, फिर नगर पालिका के अध्यक्ष, फिर अहमदाबाद महानगर के कॉरपोरेटर, फिर अहमदाबाद महानगर पालिका की स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन, फिर औड़ा जैसी प्रतिष्ठित संस्थान के चेयरमैन, करीब करीब 25 वर्षों तक अखंड रूप से उन्होंने ग्रास रूट शासन प्रशासन को देखा है, परखा है, उसका नेतृत्व किया है। मुझे खुशी है कि आज ऐसे अनुभवी ऐसे अनुभवी व्यक्ति गुजरात की विकास यात्रा को तेज गति से आगे बढ़ाने के लिए गुजरात का नेतृत्व कर रहे हैं। साथियों, आज हर गुजराती को इस बात का भी गर्व होता है कि इतने लंबे समय तक सार्वजनिक जीवन में रहने के बावजूद, इतने बड़े पदों पर रहने के बाद भी, 25 साल तक कार्य करने के बाद भी भूपेंद्र भाई के खाते में कोई विवाद नहीं है। भूपेंद्र भाई बहुत ही कम बोलते हैं, लेकिन कार्य में कभी कोई कमी नहीं आने देते। एक साइलेंस वर्कर की तरह, एक मूक सेवक की तरह काम करना उनकी कार्यशैली का हिस्सा है। बहुत कम ही लोगों को यह भी पता होगा कि भूपेंद्र भाई का परिवार हमेशा से आध्यात्म के प्रति समर्पित रहा है। उनके पिताजी आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े रहे हैं। मेरा विश्वास है ऐसे उत्तम संस्कार वाले भूपेंद्र भाई के नेतृत्व में गुजरात चौतरफा विकास करेगा। साथियों, मेरा एक आग्रह आप सभी से आजादी के अमृत महोत्सव को लेकर भी है। इस अमृत महोत्सव में आप सभी को भी कुछ संकल्प लेना चाहिए, देश को कुछ देने वाला मिशन शुरू करना चाहिए। ये मिशन ऐसा हो जिसका प्रभाव गुजरात के कोने-कोने में नजर आना चाहिए। जितना सामर्थ्य आप में है, मैं जानता हूं आप सब मिलकर के ये कर सकते हैं। हमारी नई पीढ़ी देश के लिए, समाज के लिए जीना सीखे, इसकी प्रेरणा भी आपके प्रयासों का अहम हिस्सा होनी चाहिए।
राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत आज करीब आठ महीने बाद कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात करने वाले हैं। ये बैठक शनिवार को होने वाली कांग्रेस कार्य समिति सीडब्ल्यूसी की बैठक से एक दिन पहले हो रही है। अशोक गहलोत कार्यक्रम के अनुसार 16 अक्टूबर को होने वाली सीडब्ल्यूसी की बैठक में भाग लेने के लिए शुक्रवार दोपहर दिल्ली के लिए रवाना हो जाएँगे। 27 फरवरी को राष्ट्रीय राजधानी की अपनी यात्रा के बाद ये इस साल दिल्ली की उसकी दूसरी यात्रा होगी। उनके दौरे के दौरान पार्टी आलाकमान से कैबिनेट फेरबदल, राजनीतिक नियुक्तियों और संगठित विस्तार जैसे लंबे समय से लंबित मुद्दों पर चर्चा हो सकती है।
सूत्रों की माने तो गहलोत जब शुक्रवार को सोनिया गांधी से मुलाकात करेंगे तो इन लंबित मुद्दों के सुलझने की संभावना है। राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट का खेमा लंबे समय से कैबिनेट में फेरबदल की मांग कर रहा है। इस खेमे के अलावा बसपा के विधायक भी कैबिनेट बर्थ और राजनीतिक नियुक्तियों की मांग करते नजर आ रहे हैं। देवी की नौ दिन चली आराधना के बाद दशहरे के दिन असत्य पर सत्य की जीत के प्रतीक रावण के पुतलों का दहन किया जाता है। पर मध्य प्रदेश में कई स्थान ऐसे हैं जहां रावण का दहन नहीं होता, बल्कि उसकी पूजा होती है। आज हम आपको मध्य प्रदेश के ऐसे ही इलाकों के बारे में बताएंगे जहां दशहरे के मौके पर रावण का वध नहीं बल्कि पूजा अर्चना की जाती है। पहला है मंदसौर। रावण की पत्नी मंदोदरी का मायका मंदसौर माना जाता है और इसी लिहाज से वहां रावण को पूजा जाता है। यही कारण है कि यहाँ के लोग रावण को अपना दामाद मानकर पूजा करते हैं। यहाँ एक रावण रुंधी नाम का स्थान है। प्रचलित कहानियों के अनुसार मंदसौर का पहले नाम दशपुर हुआ करता था, क्योंकि यहाँ के राज परिवार में जन्मी बालिका का नाम मंदोदरी का दामाद दशानन था। यहाँ के नामदेव समाज के लोग रावण को अपना दामाद मानते हुए दशहरे में पूजा करते हैं और साथ ही रावण की प्रतिमा के पैर छूकर सुख समृद्धि का आशीर्वाद मांगते हैं। वहीं शाम को प्रतीकात्मक तौर पर दहन की बजाय रावण का वध करते हैं। यहाँ की खास बात यह है कि इस क्षेत्र की महिलाएं रावण की प्रतिमा के सामने घूंघट करती हैं, क्योंकि यहाँ दामाद के सामने घूंघट करने की परंपरा है। इसी तरह विदिशा जिले की नरेटन तहसील के क्षेत्र में रावण नामक एक गांव है, जहां दशहरे के मौके पर रावण की पूजा होती है। यहां के लोग रावण को पूजनीय मानते हैं और उन्हें रावण बाबा कहकर पुकारते हैं। यहां हर पुनीत कार्य या मंगल कार्य करने से पहले रावण की पूजा की जाती है। इस रावण गांव में रावण की विशाल काय प्रतिमा भी मौजूद है, जो जमीन पर लेटी हुई है। इस स्थान को मंदिर का स्वरूप दिया जा चुका है। यहाँ दशहरे के दिन प्रतिमा का स्नान कराने के बाद चंदन से लेप किया जाता है, साथ ही नाभि में तेल लगाया जाता है, क्योंकि भगवान राम ने रावण की नाभि में ही तीर मारा था, इसलिए रावण की नाभि में तेल लगाया जाता है ताकि उसे पीड़ा ना हो। तो ये आपको हमने दो शहरों के नाम बताए हैं जहां पर आज के दिन यानी कि दशहरे के महापर्व के दिन रावण का दहन नहीं किया जाता, बल्कि यहाँ पर रावण की पूजा होती है। भारत में अनेकों ऐसे स्थान हैं जहां पर रावण का दहन नहीं किया जाता, जहां पर रावण की पूजा की जाती है। दो स्थान हमने आपको बताया, इसके अलावा भी तमाम स्थान हैं। बाकी पूरे देश में आज रावण दहन किया जाता है दशहरे के दिन, और इसके अलावा इन शहरों में पूजा अर्चना भी रावण की की जाती है।
कई कहानियां प्रचलित हैं, उसके बारे में भी लगातार हम आपको बता रहे हैं। दरअसल बताया ये जाता है कि मध्य प्रदेश के ये जो इलाके हैं, यहाँ पर मंदसौर की बात की जाए तो रावण की पत्नी मंदोदरी का मायका मंदसौर था और यही कारण है कि यहाँ के लोग रावण को अपना दामाद मानकर पूजा करते हैं। यहाँ एक रावण रुदी नाम का स्थान है। प्रचलित कहानियों के अनुसार मंदसौर का पहले नाम दशपुर हुआ करता था, क्योंकि यहाँ के राज परिवार में जन्मी बालिका का नाम मंदोदरी का दामाद दशानन था। यहाँ के नामदेव समाज के लोग रावण को अपना दामाद मानते हुए दशहरे में पूजा करते हैं और साथ ही रावण की प्रतिमा के पैर छूकर सुख समृद्धि का आशीर्वाद मांगते हैं। वहीं शाम को प्रतीकात्मक तौर पर दहन की बजाय रावण का वध करते हैं। तो ये अलग अलग जगह है, एक मंदौर और एक विदिशा, जहां पर रावण पूजनीय है, वहां पर रावण दहन नहीं किया जाता दशहरे पर। सत्तारूढ़ बीजेपी ने नितिन अग्रवाल को विधानसभा के डिप्टी स्पीकर के रूप में निर्वाचित कार्य करने का मन बना लिया है, लेकिन उनकी सहयोगी अपना दल एस ने इस पर आपत्ति जताते हुए इस पद के लिए एक दलित या एक ओबीसी विधायक की मांग की है। आपको बता दें कि uttar pradesh विधानसभा के डिप्टी स्पीकर का चुनाव 18 अक्टूबर को होना है। अपना दल के राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष और एमएलसी आशीष पटेल ने कहा कि वर्तमान में यूपी विधानसभा के स्पीकर और विधान परिषद के चेयरमैन के पद पर कोई भी ओबीसी और दलित समुदाय से संबंधित नहीं है। उन्होंने कहा कि ऐसे में ओबीसी या एससी समुदाय के विधायक को राज्य विधानसभा का डिप्टी स्पीकर बनाया जाना चाहिए। इससे पिछड़ों और दलितों को एक अच्छा संदेश भी जा सकता है। तो बीजेपी के फैसले पर अपना दल एस ने आपत्ति जताई है। ये बड़ी जानकारी इस वक्त की हम आपको दे रहे हैं, जहां पर दलित या ओबीसी विधायक को पद देने की मांग लगातार उठाई जा रही है। देश में कोयला संकट अभी खत्म नहीं होता दिख रहा। देश में कोयला उत्पाद पर एकाधिकार रखने वाली सरकारी कंपनी कोल इंडिया ने बिजली के अलावा कई सेक्टर को कोयला की आपूर्ति पर अस्थायी तौर पर रोक लगा दी है। इससे ये समझा जा सकता है कि हालत कितने गंभीर हैं। कोल इंडिया की एक शाखा साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड ने हाल ही में एक लेटर जारी कर कहा कि अगली सूचना तक नॉन पावर सेक्टर को आपूर्ति लंबित रहेगी। कोल इंडिया के एक अधिकारी ने बताया कि यह केवल अस्थायी रूप से प्राथमिकता तय करने की बात है। देश में पावर प्लांट्स में कोयले की तंगी को देखते हुए देश हित में यह फैसला लिया गया है। इससे पावर प्लांट्स को कोयले की आपूर्ति बढ़ाने में मदद मिलेगी। कंपनी ने यह कहा है कि वो लगातार अपना उत्पादन भी बढ़ा रही है। पिछले चार दिन से पावर सेक्टर को लगातार 16.1 लाख टन प्रतिदिन कोयले की आपूर्ति की जा रही है। एक बार हालत सुधरने पर जब कोल फायर्ड प्लांट्स में कोयले का स्तर सुविधाजनक स्थिति में पहुंच जाएगा, दूसरे सेक्टर को फिर से नियमित रूप से कोयले की आपूर्ति शुरू कर दी जाएगी।
तो अभी भी कोयला संकट पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। गैर बिजली क्षेत्र में कोयले की सप्लाई पूरी तरह से बंद कर दी गई है। तो आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से देश में कोयला खत्म होने का संकट लगातार मंडराता हुआ नजर आ रहा है। कई कंपनियां ऐसी हैं जो साफ तौर पर ये कह रही हैं कि अभी उनके पास पूरी तरह से कोयला नहीं है। ऐसे में कोयला उत्पादन करना बेहद मुश्किल है। इसके अलावा जो गैर बिजली क्षेत्र हैं जहां पर बिजली की आवश्यकता उतनी ज्यादा नहीं है, वहां पर ज्यादा सप्लाई को बंद कर दिया गया है ताकि खपत ज्यादा ना हो। और जो ऐसे शहर हैं या राज्य हैं जहां पर बिजली की खपत ज्यादा होती है, वहां पर उस बिजली को और कोयले को भेजा जाए। तो कई सेक्टरों को कोयले की आपूर्ति पर अस्थायी तौर पर रोक लगा दी गई है। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि हालत गंभीर अभी भी बने हुए हैं। भले ही तमाम बयान सामने आ जाए, उसके बावजूद भी हालात गंभीर बने हुए हैं। ईस्टर्न कोलफील्ड्स लिमिटेड ने कहा है कि अगली सूचना तक नॉन पावर सेक्टर को आपूर्ति लंबित रहेगी। कोल इंडिया के एक अधिकारी ने यह भी कहा कि ये केवल अस्थायी रूप से प्राथमिकता तय करने की बात है। देश में पावर प्लांट्स में कोयले की तंगी को देखते हुए देश हित में ये फैसला लिया गया है। इससे पावर प्लांट्स को कोयले की आपूर्ति बढ़ाने में मदद मिलेगी। कंपनी आगे कहती है कि वो लगातार अपना उत्पादन भी बढ़ा रही है, लेकिन उत्पादन के साथ साथ खपत भी ज्यादा बढ़ रही है। पिछले चार दिन से पावर सेक्टर को लगातार 16.1 लाख टन प्रतिदिन कोयले की आपूर्ति की जा रही है। एक बार हालत सुधरेंगे जब कोल फायर्ड प्लांट्स में कोयले का स्तर सुविधाजनक स्थिति में पहुंच जाएगा। दूसरे सेक्टर को फिर से नियमित रूप से कोयले की आपूर्ति शुरू कर दी जाएगी, लेकिन तब तक ऐसे हालात बने रह सकते हैं। जम्मू कश्मीर के पुंछ में आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन लगातार जारी है। इस बीच विम्बर गली में ऑपरेशन के दौरान एक जूनियर कमिश्नर ऑफिसर के शहीद होने की खबर है। इसके साथ ही आर्मी के दो जवान गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन 11 अक्टूबर से ही जारी है। सोमवार को भी पुंछ में आतंकियों से मुठभेड़ हुई थी, जिसमें एक जेसीओ समेत पांच जवान शहीद हो गए थे। तब अधिकारियों ने बताया था कि सीमावर्ती जिले पुंछ के सुरनकोट इलाके में डेरा की गली के पास एक गांव में आतंकवादियों की तरफ से की गई गोलीबारी में सैनिक शहीद हो गए। अधिकारियों के मुताबिक सेना और पुलिस ने नियंत्रण रेखा पार कर आए आतंकवादियों की मौजूदगी की जानकारी मिलने के बाद संयुक्त अभियान शुरू किया था। पुलिस ने मंगलवार को बताया कि पुंछ जिले में सुरक्षा बलों पर हमने लगातार कार्रवाई की है और जो शामिल आतंकवादी हैं उनमें से दो से तीन महीने से इलाके में ही वो रह रहे थे। जम्मू कश्मीर में पिछले कुछ दिनों में आतंकी वारदातों में तेजी देखी गई है। सुरक्षा बलों ने भी मात्र दो सप्ताह में दस आतंकियों को मार गिराया है। ये बड़ी कामयाबी हम कह सकते हैं। बुधवार को ही सुरक्षा बलों ने आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद के शीर्ष कमांडर शम्स सोफी को पुलवामा के त्राल क्षेत्र में मार गिराया था।
पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के इस्तीफे पर सस्पेंस लगातार बरकरार है। नवजोत सिंह सिद्धू ने कल संगठन महासचिव केसी वेणुगोपाल और पंजाब प्रभारी हरीश रावत से मुलाकात की और उन मुद्दों से वरिष्ठ नेताओं को अवगत कराया, जिनको लेकर उन्होंने पिछले दिनों अध्यक्ष पद छोड़ा था। कांग्रेस मुख्यालय पर करीब सवा घंटे तक चली बैठक में पंजाब सरकार और संगठन से जुड़े मुद्दों पर चर्चा हुई और सहमति बनाने का प्रयास हुआ ताकि चुनाव से पहले पूरी पार्टी एकजुट होकर मैदान में उतर सके। सूत्रों ने यह भी बताया कि फिलहाल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेतृत्व में बदलाव के आसार कम हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव में कुछ महीने का समय रह गया है। ऐसे में कांग्रेस आलाकमान सिद्धू के इस्तीफे को लेकर उनके और पार्टी दोनों के लिहाज से कोई सम्मानजनक फैसला कर सकता है। माना तो ये भी जा रहा है कि अगले एक या दो दिन में निर्णय हो सकता है। बैठक के बाद रावत ने कहा कि सिद्धू और मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी बातचीत कर चुके हैं। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिसमें समय लगता है। कांग्रेस अध्यक्ष का फैसला सबको स्वीकार होगा। उन्होंने कहा कि जब सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था तो उस वक्त उनसे कहा गया था कि वो संगठन को मजबूत करें। सिद्धू ने कहा कि मैंने पंजाब और पंजाबियों से जुड़ी चिंताओं से पार्टी आलाकमान को अवगत कराया है। मुझे कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी जी और प्रियंका गांधी जी में पूरा तरह से विश्वास है। वो जो भी फैसला करेंगे वो कांग्रेस और पंजाब के हित में होगा। मैं उनके निर्देशों का पालन जरूर करूंगा। कानपुर के हेलट अस्पताल से लापरवाही की एक बहुत बड़ी घटना सामने आई। यहाँ एक प्रेग्नेंट महिला की डिलीवरी टॉयलेट में ही हो गई। उसके नवजात बच्चे की टॉयलेट सीट में फंसकर मौत हो गई। पति का आरोप है कि रात में पत्नी को लेबर पेन शुरू हुआ, लेकिन डॉक्टर या नर्स ने ध्यान नहीं दिया। जब वो टॉयलेट गई तो वहीं उसकी डिलीवरी हो गई। दरअसल हेलट अस्पताल में बुधवार रात को मोबिन की पत्नी हसीना बानो को बुखार के चलते भर्ती कराया गया था। हसीना आठ महीने की प्रेग्नेंट थी। रात में उसको लेबर पेन हुआ, लेकिन वार्ड की नर्सों ने ध्यान नहीं दिया और ये कह दिया कि अभी डिलीवरी में टाइम है और ये हमारा मामला नहीं है, जबकि परिजन उनसे गुजारिश करते रहे। इसी दौरान हसीना टॉयलेट चली गई, जहां टॉयलेट सीट पर ही उसको डिलीवरी हो गई। उसका नवजात बच्चा टॉयलेट सीट की सिवर लाइन में फंस गया। मोबिन का आरोप है कि जन्म के समय मेरा बच्चा जिंदा था, जब तक इमरजेंसी से डॉक्टर और स्टाफ आकर शीट तोड़कर बच्चे को निकालते उसकी मौत हो गई। इस घटना का सबसे दर्दनाक पहलू ये था कि मोबिन इस दौरान बच्चे के पैर पकड़कर टॉयलेट सीट के ऊपर खड़ा होकर बचाने के लिए रोता रहा, लेकिन बच्चा फिर भी नहीं बच सका। मोबिन का आरोप है कि टॉयलेट सीट में बच्चा मुंह के बल फंसा था, जबकि नीचे सीवर का पानी भरा था। बच्चा निकालने में इतनी देरी हो गई कि उसकी जान चली गई। बागपत के कोर्ट रोड पर दो पक्षों में झगड़ा हो गया। उनके बीच लात घूंसे भी चले, इससे वहां हंगामा हो गया। इसी दौरान किसी ने झगड़े के वीडियो बना लिए और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिए हैं। वहीं कोतवाली एसएसआई मुनीशपाल सिंह का कहना है कि मामले की जांच की जा रही है।
तो बागपत में दो पक्षों में झड़प होती हुई नजर आई। किसी ने वीडियो बना लिया, सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। हालांकि ये वजह साफ नहीं हो पाई कि दोनों पक्ष आपस में क्यों झगड़ रहे थे। फिलहाल पुलिस का कहना है कि इस पूरे मामले में संज्ञान ले लिया गया है, कार्रवाई की जा रही है। देश में जानलेवा कोरोना वायरस के नए मामलों में कल की तुलना में आज गिरावट देखने को मिली है। पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 16,000 से ज्यादा मामले सामने आए, वहीं 300 से ज्यादा लोगों की जान चली गई। कल देश में 18,000 से ज्यादा मामले दर्ज हुए। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में पिछले 24 घंटों में 19,000 से ज्यादा लोग कोरोना मुक्त हुए हैं, जिसके बाद एक्टिव केस घटकर 2,03,000 बचे हैं। देश में अब तक 3 करोड़ 33 लाख से ज्यादा लोग कोरोना को मात दे चुके हैं। वहीं देश में अब तक कोरोना से 4,51,000 से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि देश में अब तक कोरोना वायरस वैक्सीन की करीब संतानवे करोड़ चौदह लाख अड़तीस हजार से ज्यादा डोज दी जा चुकी है। पिछले 24 घंटे में 30,26,000 से ज्यादा कोविड वैक्सीन दी गई। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।